तो गाइज़ यहाँ पर हमारा Battle ग्राउंड mobile india का अकाउंट तो ट्रांसफ़र हो गया है, पर जो हमारे कंट्रोल्स हैं वो सब पुराने हो गए हैं, सब डिफ़ॉल्ट हो चुका है और sensitivity भी डिफ़ॉल्ट हो चुकी है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप अपना जो कंट्रोल, अपना लेआउट है और जो अपनी sensitivity है वो वापस कैसे लाएँ। तो गाइज़ ये sensitivity आप वापस ला सकते हैं अपना जो लेआउट का कोड होता है, जो sensitivity का कोड होता है वो शेयर करके। तो अब आपने यहाँ पर अपना जो ग्लोबल अकाउंट है वो तो आपने ट्रांसफ़र कर दिया है, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ सब डिफ़ॉल्ट हो चुका है आपका लेआउट, आपकी sensitivity. तो गाइज़ इसके लिए आपको ये करना है कि अगर आप कोरियन वर्जन खेलते हैं या फिर साथ में कोई और वर्जन खेल लें जहाँ पर आपका लेआउट और sensitivity एकदम सेट है, सूटेबल है आपके लिए, जो आप यूज़ करते हैं वही है, तो उसको आपको आप वहाँ से कॉपी करना है। तो मैं बताता हूँ वो कॉपी कैसे करें, और इस स्टेप में सिर्फ आपको 10 सेकंड लगेंगे, उससे भी कम लगेंगे, और आपका जो लेआउट है वो पूरा कॉपी हो जाएगा। तो गाइस यहाँ पर से आइए अपनी सेटिंग के अंदर, और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो मेरे कंट्रोल्स हैं वो एकदम डिफॉल्ट हो चुके हैं। और बात करूँ अपनी sensitivity की, तो गाइस यहाँ पर वो भी एकदम डिफॉल्ट हो चुकी है। अब मेरे को अपनी पूरी sensitivity फिर से करनी पड़ेगी, जिसमें बहुत टाइम लगने वाला है। तो गाइस यहाँ पर अगर आप कोरियन वर्जन खेलते हैं या फिर कोई और वर्जन खेलते हैं, वियतनाम वर्जन, जहाँ पर आपकी sensitivity या फिर कंट्रोल पूरे हैं, तो वहाँ से हम इसे कॉपी करके जल्दी से यहाँ डाल देंगे। तो गाइस उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको वही वाला वर्जन खोलना। ये मेरा कोरियन वर्जन यहाँ पर है और इसके अब मेरे को यहाँ पर जाना है गाइस सेटिंग में, और सेटिंग्स के अंदर गाइस यहाँ पर मेरे को जाना है कंट्रोल्स के अंदर, और यहाँ पर से कस्टमाइज़ करना है। अब यहाँ गाइस मेरे को ये लेआउट अपना Battle ग्राउंड mobile india में चाहिए, तो मैं इसे लेआउट में यहाँ पर वन पे टैप करूँगा और इसके बाद गाइस यहाँ पर से लेआउट वन को मैं शेयर कर दूंगा, शेयर पे टैप करके, और यहाँ पर जो भी आ रहा है इसे ओके करिए। अब ये जो लेआउट है इसको आपको कॉपी करना है, तो कॉपी आप कर दीजिए इस कोड को। अब गाइस ये कॉपी, ये कोड जो है वो कॉपी हो चुका है, तो वापस गेम को खोलते हैं अपना Battle ग्राउंड mobile india को। अब यहाँ पर से आइए कंट्रोल पे, फिर कस्टमाइज पे जाइए। अब यहाँ से फिर से लेआउट वन पे टैप करिए। अब गाइस यहाँ पर आपको सर्च मेथड पे टैप करना है, तो ये चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर सर्च मेथड पे आइए और जो अभी आपने कोड लिखा है या फिर कॉपी करा है इसको यहाँ पर से आप पेस्ट कर दीजिए। तो गाइज़ ये हमने पेस्ट कर दिया। इसके बाद आपको सर्च पे टैप करना है। तो गाइज़ अब यहाँ पर देखिए जो भी वो प्लेयर है उसका यहाँ पर नाम आ चुका है और अब आपको इसको प्रीव्यू और यूज़ करना है। तो गाइज़ ये वो लेआउट आ चुका है यहाँ पर। अब मैं यही लेआउट से खेलता हूँ और मुझे यही लेआउट पसंद है, तो मैं इसे अप्लाई कर देता हूँ और स्वैप एंड यूज़ करता हूँ, क्योंकि स्वैप एंड यूज़ से जो हमारा डिफ़ॉल्ट लेआउट वहाँ पर था वो हट जाएगा और ये जो नया वाला लेआउट है ये यहाँ पर आ जाएगा। तो गाइज़ अब ये तो हमारा लेआउट का काम हो चुका है। अब बात करते हैं sensitivity की, क्योंकि वो भी एकदम डिफ़ॉल्ट पड़ी हुई है और पूरी sensitivity करने में बहुत ज़्यादा टाइम बर्बाद होने वाला है। तो गाइज़ वापस मैं अपना कोरियन वर्जन खोलता हूँ। अब यहाँ पर से गाइज़ मैं जाऊँगा यहाँ पर की sensitivity में, सबसे नीचे स्क्रॉल करूँगा तो मेरे को यहाँ पर दिखेगा लेआउट मैनेजमेंट। तो गाइज़ लेआउट मैनेजमेंट में मैं टैप करूँगा। अब गाइज़ फिर से आपको यहाँ पर एक शेयर का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो गाइज़ इस शेयर को आप यहाँ पर जो भी टू फिंगर खेलते हैं, थ्री फिंगर, फोर फिंगर खेलते हैं, इसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं फोर फिंगर खेलता हूँ, आप मोबाइल में खेलते हैं, आईपैड में खेलते हैं, जिसमें आप खेलते हैं उसे सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर मोबाइल सेलेक्ट कर लिया है। अब इसे मैं कॉपी एंड शेयर कर लेता हूँ। तो गाइज़ ये भी कॉपी हो चुका है। अब गाइज़ आपको फिर से ये मिनिमाइज़ करके वापस अपना Battle ग्राउंड mobile india खोलना है। अब वापस इसमें स्क्रॉल करना है sensitivity के पोर्शन में ही सबसे नीचे, और यहाँ पर आइए लेआउट मैनेजमेंट में। अब गाइज़ यहाँ पर आपको सर्च मेथड में टाइप करना है।
तो जैसे ही आप Battle ग्राउंड mobile india में आएंगे, अब यहाँ पर से आप अपना जो नया वाला कोड है यहाँ पर डाल दीजिए। अब यहाँ पर आपको प्रीव्यू करना है। अब गाइस यहाँ पर देखिए आपकी पूरी sensitivity आ चुकी है और ये उस प्लेयर की प्रोफाइल आ चुकी है जिससे आपने sensitivity ली है। आप ये अपने दोस्तों से भी ले सकते हैं, अगर आप सेम sensitivity पे खेलते हैं तब आपको थोड़ा सा चेंज करने में आसान रहेगा, क्योंकि डिफ़ॉल्ट से चेंज करना और एक लेवल से चेंज करने में थोड़ा फ़र्क होता है। उसके बाद गाइस यहाँ पर यूज़ लेआउट में आप टैप करिए और उसके बाद यहाँ पर अपलोड टू क्लाउड कर दीजिए और इसको ओके कर दीजिए। अब गाइस देखिए मेरी जो sensitivity है वो भी एकदम सही हो चुकी है पूरी, जो मेरी कोरियन वर्जन में थी वो यहाँ आ चुकी है Battle ग्राउंड mobile india में। और गाइस अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। और गाइस साथ में रखें ख्याल, वीडियो करें अपने दोस्तों में शेयर। तब तक के लिए मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। जय हिंद।